Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग को मैं भी अभी तक पता चल गया होगा और जिनको पता नहीं चला होगा वो लोग देख लीजिएगा, जो भी झारखंड पुलिस की फॉर्म फिलअप किए हैं और उनका जो रनिंग है वो लिया जाएगा, है ना। इसका रनिंग जो है, यानी कि रनिंग से रिलेटेड क्या information आया हुआ है, देखिए। जैसा कि आप लोग को पता होगा, झारखंड utpad सिपाही के लिए जो रनिंग हो रहा था, इसमें जैसा रनिंग का टाइम टेबल था उसके अकॉर्डिंग काफ़ी स्टूडेंट्स, काफ़ी छात्रों या कैंडिडेट्स का डेथ भी हो गया था। तो उसको देखते हुए पुलिस मुख्यालय के द्वारा, ठीक है, पुलिस जो हमारे पुलिस, हमारा जो झारखंड का पुलिस मुख्यालय है उसके द्वारा दो प्रस्ताव को रखा गया है। चलिए हम लोग देखते हैं डिटेल में वो प्रस्ताव क्या-क्या है, ठीक है। दो प्रस्ताव है, उसमें से कौन सा लागू करेगा वो आने वाला समय में पता चलेगा, ठीक है। देखिए क्या कहा गया है, sipahi bahali के लिए निर्धारित दौड़ की सीमा घटेगी, प्रस्ताव तैयार हो चुका है। देखिए ये है आज कल का न्यूज़ है जिसमें आया है, झारखंड पुलिस में करीब 5000 सिपाहियों की बहाली होनी है। इसमें लगभग 5000 जो पुलिस है उनका बहाली होने का है, जिसमें इसको देखते हुए पहले से दौड़ के लिए तय समय सीमा में बदलाव के लिए पुलिस मुख्यालय ने राज्य सरकार को दो प्रस्ताव भेजे हैं। इस पर 26 सितंबर को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में होने वाली बैठक में अंतिम निर्णय लिया जा सकता है। utpad सिपाही के लिए हुई शारीरिक दक्षता परीक्षा के दौरान 16 अभ्यर्थियों की मौत होने के बाद पुलिस मुख्यालय ने यह कदम उठाया है। पुलिस मुख्यालय के द्वारा यह कदम उठाया गया है। देखिए, बता दें कि utpad सिपाही की बहाली के दौरान 10 किलोमीटर की दौड़ लगाने के दौरान ही अधिकांश अभ्यर्थियों की तबीयत खराब हुई और बाद में इलाज के दौरान उनकी मौत भी हुई। इसको लेकर राजनीतिक दलों में सवाल खड़े किए गए थे। उल्लेखनीय कि जुलाई में सेना में अग्निवीरों की बहाली को लेकर खेलगांव स्टेडियम में दौड़ आयोजित की गई थी। इसमें अभ्यर्थियों को 1.6 मतलब 1.6 किलोमीटर की दौड़ लगानी होती है, जबकि पुलिस झारखंड पुलिस में अभ्यर्थियों को 10 किलोमीटर की दौड़ लगानी पड़ती है।
बहाली की दौड़ के लिए पहले से चल रहा नियम क्या था? देखिए, पुरुष अभ्यर्थियों के लिए चाल, साठ मिनट में, साठ मिनट में दस किलोमीटर था, ठीक है, जबकि वही महिला लोग का चालीस मिनट में पाँच किलोमीटर दौड़ना पड़ रहा था, मतलब utpad सिपाही में। तो इसी कंडीशन को, मतलब इसी सिचुएशन को कंपेयर करते हुए, यानी कि झारखंड utpad सिपाही को अग्निवीर के साथ कंपेयर करते हुए क्या कहा गया? देखिए, झारखंड जो पुलिस मुख्यालय है उनके द्वारा प्रस्ताव लाया गया है और इन दो प्रस्ताव है। इसी तरीके से रनिंग झारखंड पुलिस के लिए होने वाला है। पहला प्रस्ताव क्या लाया गया है? पुरुष अभ्यर्थियों को पाँच किलोमीटर की दौड़ तीस मिनट में पूरी करनी है, तीस मिनट में पाँच किलोमीटर, जबकि महिला अभ्यर्थियों को बीस मिनट में ढाई किलोमीटर की दौड़ पूरी करनी होगी। पहला प्रस्ताव चाहे तो ये, मतलब पहला प्रस्ताव ये रखा गया है, ठीक है। और दूसरा प्रस्ताव है कि सेना की तरह पुरुष अभ्यर्थियों को 1.6 किलोमीटर की दूरी छः मिनट में और महिला अभ्यर्थियों को आठ मिनट में 1.6 किलोमीटर की दूरी तय करनी होगी। देखिए, ये दोनों प्रस्ताव पुलिस मुख्यालय के द्वारा रखा गया है। देखिए, ये दोनों में दो में से एक जो है वो अगला जो झारखंड पुलिस का दौड़ होगा, यानी कि जो फिजिकल होगा, उसमें लागू किया जाएगा, ठीक है। तो जो भी झारखंड पुलिस का तैयारी कर रहे हैं वो लोग, मतलब अपना जो तैयारी है उसको कंटिन्यू रखिएगा, रनिंग भी और साथ में रिटर्न भी अच्छे से करते जाइएगा, ठीक है।